Hello everyone, I welcome you all to this amazing session of Lakshya NEET Fast Track, जहां पर हम लोग बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एक बेहतरीन और बहुत ही सिंपल चैप्टर के बारे में, which is biomolecules. अब लास्ट क्लास तक हम लोगों ने बेसिक डिस्कशन देख लिया था कि कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, प्रोटीन्स क्या होते हैं, इन सब की बात हो गई थी, इन सब की चर्चा हो गई थी। अब जरा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा उस एनालिसिस को और आगे की तरफ लेकर चलते हैं। आज हम लोग प्रीवियस ईयर के जितने क्वेश्चन आ रखे हैं वो भी देख लेंगे इस चैप्टर से, और जो काफ़ी काफ़ी इजी क्वेश्चन आते हैं उनकी बात करेंगे, और साथ में हम लोग आगे के पोर्शन की भी बात करेंगे। तो मैं आपको बता देता हूं कि भैया पहले क्या बात करने वाले हैं। यहाँ पर जैसे हम प्रोटीन्स और अमीनो एसिड की बात कर रहे थे, एक पार्ट और आता है प्रोटीन के केस में जिसको हम बोलते हैं डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन, उसकी बात करेंगे, उसकी चर्चा करेंगे हम लोग। साथ में हम लोग बात करेंगे विटामिन मिनरल्स की, और नेक्स्ट पोर्शन जो है वो है आपका न्यूक्लिक एसिड का। बहुत ही सिंपल पोर्शन रहने वाला है, और इसके बाद सारे के सारे ऑर्गेनिक चैप्टर तथास्तु हो जाएंगे। और ये मान लो कि आगे चल के केवल प्रैक्टिस के लिए अगर हमको सेशन रखने होंगे, हम प्रैक्टिस के लिए सेशन रखेंगे, अदरवाइज ऑर्गेनिक का सिलेबस यहाँ पर आपका हो जाता है कंप्लीट। ठीक है, तो फाइनली जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अब समाप्त होने की तरफ आ गई है। काफ़ी सारे अमेजिंग चैप्टर हमने डिस्कस किए थे, काफ़ी अच्छा सफ़र रहा था। मैं सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा भैया कि आप पुराने लेक्चर जितने भी उन सबको देख लो, और अगर आपको लगता है कि आपको किसी भी चीज़ को दोबारा जानने की ज़रूरत है, कोई चीज़ आपको रिवाइज करनी है, कोई भी चीज़ आपको पढ़नी है, मुझे डेफिनेटली आप लोग बता देना, ताकि मैं उस सेशन के साथ आपके पास आ सकूँ और साथ में हम लोग काफ़ी अमेजिंग क्वेश्चंस का चर्चा भी कर सकें। ठीक है, चलो भाई, आज का जो सेशन है वो आपका सबसे पहले स्टार्ट होगा किससे, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन से। यहां पर आप बात करोगे, अच्छा इसकी तो बात हो गई थी क्वालिटेटिव टेस्ट की, अब हम बात करते हैं डीनेचुरेशन के साथ। आपके क्वालिटेटिव एनालिसिस का सारा डिस्कशन हमने पहले ही कर लिया था कि कौन-कौन से कार्बोहाइड्रेट को आप डिफरेंट टेस्ट के थ्रू डिफरेंशिएट कर सकते हो। आपको बस वही चीज़ याद रखनी है जो मैंने करवाया हुआ था, उतनी डेफिनेशन, उतने टेस्ट जो हैं आपके, क्या-क्या कलर फॉर्मेशन होगी, वो सारी आपको याद रखनी है, क्योंकि पेपर में डायरेक्टली आने वाली है वो। ठीक है, एक बार मैं सभी को सजेस्ट करूंगा कि भैया बेटर है <clears throat> कि एक बार एनसीईआरटी की रीडिंग आप गो थ्रू कर लो, आप अच्छे से उस रीडिंग को लगा लो। अगर आपको लगता है किसी भी टर्म में कोई डिफिकल्टी आती है तो मेरे को आप डेफिनेटली बता देना, मैं आपकी मदद करने के लिए आ जाऊंगा। अब केवल और आपके हमारे और बीच की बात रहेगी कि आपको किसी भी चीज़ में कोई डिफिकल्टी आ रही है मुझे बताओ, मैं सॉल्व करवाऊंगा उसको, कोई भी दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं हम लोग डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन की। तो हम जनरली जानते हैं when a protein is present in its native state या नेटिव फॉर्म में जब रहता है, it is subjected to a physical change like a change in temperature and pH and the hydrogen bonds are disturb. हमने देखा था अलग-अलग स्ट्रक्चर्स थी प्रोटीन की। आप सबसे पहले पेप्टाइड की फॉर्मेशन करते हो और वो अलग-अलग तरीके से आपके अरेंज होते हैं primary, secondary, tertiary as well as quaternary structure में, जहां पर मेन पार्ट क्या है आपके वॉन्डरवॉल बॉन्ड, बॉन्ड्स भी प्रेजेंट होते हैं और इवन आपके हाइड्रोजन बॉन्ड जो हैं वो भी आपके प्रेजेंट होते हैं इन सभी के केसेस के अंदर। अब आप देखोगे आप पीएच को चेंज करते हो, क्योंकि एक अमीनो एसिड है जो पीएच चेंज के हिसाब से अपनी सारी चीजों को चेंज कर लेता है। सेम टेम्परेचर के साथ आप टेम्परेचर कम या ज्यादा करते हो तो प्रोटीन वहाँ पर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से जो आपकी बॉन्डिंग है वो थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है। So as a result globules जो होते हैं वो अनफोल्ड हो जाते हैं एंड हेलिकल्स गेट अनकॉइल्ड। जो हेलिकल फॉर्म थी वो आपकी अनकॉइल्ड हो जाती है and protein loses its biological activity, क्योंकि ये सारे स्ट्रक्चर जो बनते हैं वो बहुत हाईली स्पेसिफिक हैं। हमारी बॉडी जो है वो बहुत हाईली स्पेसिफिक है। एक स्ट्रक्चर को आप देखोगे वो स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होती है जिसके लिए कोई एक बायोलॉजिकल एक्टिविटी हमेशा असाइन होती है। तो अगर वो स्ट्रक्चर ही चेंज हो गई तो उसकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी जो है वो पूरी तरीके से लूज कर जाएगी और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, डीनेचुरेशन बोलते हैं बेटा। इसी पूरी प्रोसेस को आपका क्या बोला जाता है, डीनेचुरेशन। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, एक तो पीएच चेंज है आपका और दूसरा क्या है आपका टेम्परेचर। तो इन दोनों का आपको ध्यान रखना है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, अगर वो अपनी बायोलॉजिकल एक्टिविटी खो दे जिसमें हेलिकल स्ट्रक्चर जो है वो अनकॉइल्ड हो जाएँ और साथ में आपकी जो ग्लोब्यूल्स हैं वो अनफोल्ड हो जाएँ, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं denaturation of a protein. I hope this part is clear. I hope this part is clear. Now during the denaturation <clears throat> होता क्या है, सेकेंडरी एंड टर्शियरी स्ट्रक्चर जो हैं आपके वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, बट जो आपका प्राइमरी स्ट्रक्चर है वो इंटैक्ट रहता है, क्योंकि प्राइमरी पेप्टाइड लिंकेज, उसके अंदर केवल पेप्टाइड लिंकेज है जिसको तोड़ना इतना आसान नहीं है। तो आपके जो सेकेंडरी बॉन्ड से स्ट्रक्चर बने हुए हैं ना वो सारे के सारे डिस्टर्ब हो जाएँगे, तो प्राइमरी का इस केस में कुछ भी नहीं होने वाला है। प्राइमरी स्ट्रक्चर आपकी इंटैक्ट रहती है, बट वो आपकी बायोलॉजिकल एक्टिविटी डिसाइड नहीं करती है एक्चुअली में। अगर हम देखेंगे, जैसे हम बात करते हैं जो एग वाइट होता है <clears throat> वो भी एक आपका प्रोटीन है। अगर आप उसको देखते हो वो कोगुलेशन कर जाता है और उस केस में जब आप बॉईल करते हो तो आपका जो अंदर का लिक्विड है वो बहुत हार्ड हो जाता है, जेली लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है। आप सभी ने एग कभी ना कभी कंज्यूम किया होगा और नहीं किया हो तो आपने देखा जरूर होगा कि एग जब आपका हार्ड होता है तो व्हाइट कलर की एक प्रॉपर, अ, सेमी सॉलिड टाइप की एक फॉर्मेशन कर लेता है, थोड़ा सा मतलब जेली टाइप का भी हो जाता है, सेमी सॉलिड उसको बोलते हैं, वैसी स्ट्रक्चर ले लेता है। So coagulation of egg white on boiling and curdling of, uh, milk caused by the bacteria present in the milk are common examples of denaturation of protein. तो आप देखोगे मिल्क से, अ, आपका कर्ड बनने तक का जो सफर होता है वो भी इसी पार्ट के अंदर आता है। प्रोटीन जो है अपनी पूरी की पूरी स्ट्रक्चर को चेंज कर लेता है और आपको फिजिकली वो पता भी चल जाएगा कि हाँ भैया यहाँ पर डीनेचुरेशन हो चुका है। काफी ही आसान प्रोसेस है, ट्रस्ट मी, बहुत ईजी पार्ट है इसको समझ पाना, ठीक है। चलो जी आगे की बात करते हैं। अगर मैं बात करूँगा डीनेचुरेशन, ये मे बी रिवर्सिबल हो सकता है और इरिवर्सिबल भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी है इसके केस में। अगर बात करूँ the coagulation of egg white on boiling and curdling of milk on is example of irreversible part. ये इरिवर्सिबल प्रोटीन डीनेचुरेशन ऐसा नहीं है कि आप एग को ठंडा कर दोगे गर्म करने के बाद तो फिर से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, वो अगर सॉलिड बन गया तो सॉलिड बन गया, उस केस में ये प्रोसेस क्या हो जाती है बेटा, इरिवर्सिबल हो जाती है।
उस प्रोसेस में ये क्या हो जाती है, आपकी इरिवर्सिबल हो जाती है। बट अगर इसी केस में बात करूं, the reverse process is called the renaturation. Denaturation मतलब प्रोटीन के स्ट्रक्चर को, अ, चेंज कर देना, वो दोबारा से जब रीगेन हो जाएगी उसको हम बोलेंगे renaturation. And in such cases when the temperature and pH of a solution और denatured protein are brought back, the secondary and tertiary structure of protein are restored. और इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, रीनेचुरेशन बोलते हैं। और ये केवल उन्हीं केसेस में हो सकता है जहां पर रिवर्सिबिलिटी हमारे पास हो, अगर वो प्रेजेंट होगी तभी ये केस पॉसिबल है, अदरवाइज ये केस पॉसिबल नहीं है। क्लियर है? <clears throat> चलो जी, अब जरा बात कर लेते हैं आपके प्रोटीन के लिए भी अलग-अलग टेस्ट की कि आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे। अब देखो प्रोटीन के अंदर जो मेन पार्ट है ना वो नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं जो सबसे बड़ा रोल प्ले करते हैं, तो आप उसके थ्रू भी बता सकते हो कि प्रोटीन उसके अंदर प्रेजेंट है या नहीं है। अगर मैं बात करूंगा सबसे पहला जो टेस्ट आता है उसको हम बोलते हैं बाईयूरेट टेस्ट। होता क्या है इसके अंदर, on adding a dilute copper sulphite to alkaline solution of a protein. Protein का एक अल्कलाइन सॉल्यूशन लेते हैं और उसके अंदर हम लोग क्या डालते हैं, आपका कॉपर सल्फाइट डालते हैं बेसिक सॉल्यूशन के अंदर, अल्कलाइन सॉल्यूशन ऑफ प्रोटीन के अंदर हम डालते हैं, तो एक वायलेट कलर का डेवलपमेंट हो जाता है due to the presence of a peptide linkage. Peptide linkage की वजह से, because it is prone to these type of reagents. तो आपको क्या दिखेगा, अगर ब्लू से <clears throat> अ, अ, अगर प्रोटीन आपका एब्सेंट होगा तो आपको एज it is दिखेगा, अगर ये आपका डीप पर्पल कलर में चेंज हो गया है तो प्रोटीन्स की प्रेजेंस को ये बता देगा, which is prone to the colour change. ये केवल मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपकी एक टेस्ट ट्यूब है जिसके अंदर ये टेस्ट हमने किया है। This is a test tube, this is a test tube जिसके अंदर ये टेस्ट हमने किया है। अगर कलर चेंज आपको नहीं दिखता है, अगर आपको ब्लू कलर की फॉर्मेशन नहीं दिखती है, मतलब पेप्टाइड लिंकेज नहीं है, अगर पेप्टाइड लिंकेज नहीं है भैया तो प्रोटीन होने का सवाल ही नहीं है, क्योंकि प्रोटीन्स के अंदर पेप्टाइड लिंकेज का होना मस्ट है। तो अगर वो नहीं है तो डेफिनेटली आपको ये एब्सेंट मिलेगा। I hope this part is clear. बहुत सिंपल सा टेस्ट है, रिएजेंट आपको पता होने चाहिए, कलर चेंज आपको पता होना चाहिए, बस वही रिक्वायर्ड है। क्लियर है? I hope this part is clear. तो इसको हम बोलते हैं बायूरेट टेस्ट। ऐसे ही एक टेस्ट और होता है जिसको हम बोलते हैं निनहाइड्रिन टेस्ट। तो यहां पर क्या होता है, ये आपका ये बेसिकली सारे के सारे प्रोटीन्स हैं वो इस टेस्ट को दे देते हैं जिसको हम बोलते हैं ninhydrin test. When protein is boiled with a dilute solution of ninhydrin, आपको ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है इसको हम बोलते हैं निनहाइड्रिन। तो आपका क्या हो जाता है, एक वायलेट कलर का प्रोडक्शन हो जाता है, क्योंकि आप देखोगे इस केस में <clears throat> आपका क्या हो जाएगा, बॉन्डिंग हो जाएगी। आपके बॉन्डिंग दो मॉलिक्यूल्स जो हैं इसके निनहाइड्रिन के, वो आपके यहाँ पर आकर चिपक जाएंगे और फाइनली यहाँ से CO2 जो है वो आपका रिलीज हो जाएगा, H2O निकल जाएगा और एक आपका बेसिकली एल्डिहाइडिक पार्ट जो है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। और ये वाला कॉम्प्लेक्स जो है ना, ये आपको कलर फॉर्मेशन देता है। ये कॉम्प्लेक्स जो है आपको ये कलर फॉर्मेशन देता है बेटा।
This is responsible for the colour formation. और कलर कैसा मिलेगा आपको? ये मिलेगा आपका वायलेट टाइप का, ठीक है, ये आपको वायलेट कलर मिलता है, जिससे पता चलता है कि डेफिनेटली हमारे पास प्रोटीन जो था वो प्रेजेंट था, और ऑलमोस्ट हर तरीके का प्रोटीन जो है ना इसको दिखाता है। क्लियर है? <coughs> तो बेसिकली ये पूरा पार्ट जो है ये आपका कनेक्ट होगा, ये पूरा पार्ट कनेक्ट होगा तो H2O यहाँ से निकालेगा सबसे पहले और इस पूरे पार्ट को रिमूव कर देगा। यहाँ से साइड से तो आपका जो आपका, अ, CO2 है वो निकल गया और ये वाला पार्ट जो है वो आपका एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। रिएक्शन इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ना ही आपको इतना ज़्यादा मैकेनिज्म पे ध्यान देने की जरूरत है। क्वेश्चन डायरेक्टली ही पूछे जाते हैं कि भैया क्या को-, अ, कलर की फॉर्मेशन होगी अगर मैं निनहाइड्रिन टेस्ट को करता हूँ, क्या सभी प्रोटीन दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे? तो यस, आंसर is definitely सारे के सारे दिखाएंगे इसको। क्लियर है? I hope this part is clear. देख लो भाई, एक not so common test भी है जिसको हम बोलते हैं जेंथोप्रोटिक टेस्ट, ठीक है। जेंथोप्रोटिक टेस्ट के अंदर क्या होता है, ये भी आपका सभी के सभी प्रोटीन्स देते हैं। Basically with concentrated HNO3 on heating it gives a yellow PPT which on more heating gives, uh, solution on adding NH4OH and red colour appears. तो उसमें क्या हो जाता है, रेड कलर की अपीयरेंस होती है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जेंथोट्रोपिक टेस्ट बोलते हैं बेटा। तो पहले आपको HNO3 की प्रेजेंस में उसको हीट करना है, वो येलो कलर बनाएगा। ज़्यादा हीट करोगे और उसके अंदर आप NH4OH डाल दोगे तो रेड कलर का अपीयरेंस आपका आ जाएगा, जो कि बताता है कि प्रोटीन्स उसके अंदर प्रेजेंट हैं, वो पेप्टाइड लिंकेज जो है वो आपकी प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो after completing the entire part of protein, it's time to discuss about the next portion which is basically enzymes as well as vitamins. अब उनको जरा डिस्कस कर लेते हैं, उनकी जरा चर्चा कर लेते हैं, वो भी काफी इजी पोर्शन है। अब एंजाइम्स की भी बात करेंगे, <clears throat> basically ये भी आपके नाइट्रोजनस कंपाउंड्स हैं विद बेसिक नेचर, जिनको हम क्या बोलते हैं, एंजाइम्स बोलते हैं। तो इनके अंदर भी नाइट्रोजन की प्रेजेंस आपको देखने को जरूर मिलेगी और इनका भी क्या है भैया, बेसिक नेचर होता है, इनको हम बोलते हैं एंजाइम्स। अब देखो एक्टिविटी वाइज ये सारा का सारा मामला अलग हो जाता है। जैसे हम किसी रिएक्शन में कैटलिस्ट का यूज करते हैं ना, ऐसी हमारी बॉडी में जितनी भी बायोलॉजिकल एक्टिविटीज हैं या प्लांट्स में जो बायोलॉजिकल एक्टिविटीज हैं, उनके लिए हमको जरूरत पड़ती है किसकी, कैटलिस्ट की। उन कैटलिस्ट का नाम ही क्या है बेटा, उनको हम कैटेगराइज करते हैं as a enzyme. So all biological reactions are catalysed by enzyme, और हर चीज के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम है हमारे पास, हर चीज के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम है। So enzymes lower the activation energy, क्योंकि कैटलिस्ट है तो कैटलिस्ट करते क्या है, आपकी एक्टिवेशन एनर्जी को लो कर देते हैं, एक अलग पाथवे देते हैं जिसमें इक्विलिब्रियम जो है वो जल्दी रीच हो जाता है, आपके रिएक्शन का रेट जो है वो थोड़ा सा एनहेंस हो जाता है। ऑल दो आपके रेट कांस्टेंट पे इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस वो एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर डाउन करके रिएक्शन को जल्दी अप्रोच करवा देगा, ठीक है। So enzymes lower the activation energy thereby increasing the rate of the reaction. तो आपको ऐसा लगता है कि रिएक्शन जो है बहुत तेजी से भाग रही है, अगर आप नहीं लेते मे बी वो रिएक्शन एक दिन, दो दिन, पांच दिन, दस दिन में खत्म होती, बट आप जब एंजाइम को इंक्लूड कर लेते हो तो वो रिएक्शन बहुत within a fraction of second ही जो होती है वो कंप्लीशन की तरफ चली जाती है, ठीक है। And chemically all enzymes are basically proteins, और कौन से प्रोटीन्स होते हैं, वो ग्लोबुलर प्रोटीन होते हैं। वो क्या होते हैं आपके स्ट्रक्चर वाइज, तो ग्लोबुलर प्रोटीन्स होते हैं। I hope this part is clear. देख लो भाई, सारे की पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं, यही की पॉइंट्स आपको रिक्वायर्ड रहेंगे एनालाइज करने के लिए। अभी एंजाइम्स के बारे में और जानते हैं, देखो और चर्चा करेंगे एंजाइम्स के बारे में, पहले इसको देख लो और इसको नोट कर लो। <coughs> मैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके समक्ष रख दूँगा, देख लेना, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन कितने सीधे साधे पूछे गए हैं, कितने इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। पहले मैं आपको थर्टी सेकंड का टाइम दूँगा, आप खुद सॉल्व करके देखो आपको आंसर आता है या नहीं आता है। अगर नहीं लगे, डिफिकल्टी लगे तो मुझे डेफिनेटली बताना, ठीक है। चलो जी आगे बात करते हैं। अगर मैं एंजाइम्स के बारे में बात करूँ, कुछ की पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। पहली बात तो एंजाइम की स्पेसिफिसिटी। स्पेसिफिसिटी का मतलब क्या है कि भैया आप एंजाइम को जानते हो ना, जैसे हर ताले की एक चाबी होती है, ऐसे ही हर एंजाइम हाईली हाईली स्पेसिफिक होता है, वो कहीं भी जाके कुछ काम नहीं करता है। हर बायोलॉजिकल एक्टिविटी के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम रहता है और वही उस काम को करेगा भी, याद रख लेना। तो enzymes are highly highly specific catalyst and only they proceed for one chemical reaction. केवल एक ही केमिकल रिएक्शन इनके अंतर्गत आती है और बेटा उसी के लिए ये काम करते हैं, उसी के लिए इनकी जिंदगी चल रही है। तो एंजाइम्स जो हैं वो बहुत ही ज्यादा, बहुत हाईली स्पेसिफिक होते हैं। सेम तरीके से अगर उनकी एफिशिएंसी की बात करो ना, बहुत ज्यादा एफिशिएंट होते हैं, बहुत कम अमाउंट रिक्वायर्ड होता है और बहुत अच्छी रिएक्शंस को ये प्रोसीड कर सकते हैं। So enzymes are very efficient catalyst, they increase the rate of reaction by ten times, मतलब दस गुना भी ज्यादा आपके रिएक्शन को कर सकते हैं और बहुत कम अमाउंट में, बहुत कम अमाउंट में रिएक्शन रेट को ये बहुत ज्यादा बढ़ा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इनकी स्मॉल क्वांटिटी की, मैंने आपको बता ही दिया कि only a small amount of enzyme can be highly efficient because they are regenerated after their catalytic activity. वो जैसी एक्टिविटी खत्म होती है उसके बाद दोबारा से रीजनरेट हो जाते हैं, तो आपको बहुत कम अमाउंट ही चाहिए जो बार बार मल्टीपल टाइम्स रिएक्शन में यूज हो सकता है, ठीक है। अगर इसके केस में आप याद रखोगे एक पोर्शन और आता है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर एंड पीएच। हर एंजाइम के लिए एक specific pH as well as एक टेम्परेचर डिसाइड होता है जिस पे वो काम करता है। So enzymes catalyse reactions at the pH of which is almost neutral, neutral के आसपास रहता है, मतलब 7.4 से लोगे आप 7.4 के आसपास उसकी बेस्ट कैटालिटिक एक्टिविटी दिखती है। एंड टेम्परेचर रेंज जो होती है वो आपका नॉर्मल टेम्परेचर जिस पे हमारी बॉडी एक्चुअली में काम करती है एफिशिएंटली, 25 डिग्री से लेकर 37 डिग्री के बीच में वो सारे के सारे एंजाइम जो हैं वो आपके बहुत ऑप्टिमली क्या करते हैं, काम करते हैं। I hope this entire part is clear, I hope this entire part is clear. देख लो भाई, देख लो, <clears throat> कोई भी ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर जो आप ना समझ पाओ। और आप लोग बायोलॉजी के स्टूडेंट हो, मुझे पता है आप लोग पहले से ही इन सारी चीज़ों को, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ को बहुत अच्छे से समझते हो, बहुत अच्छे से जानते हो, तो मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। इन सब के बारे में आपने खूब ज़्यादा पढ़ा हुआ है, ठीक है।
अगर मैं बात करूं हमारे पास एंजाइम, बहुत सारे एंजाइम आते हैं हमारे पास, जैसे डाइस्टेज की बात करते हैं तो स्टार्च से जो माल्टोज का कन्वर्जन है उसके लिए हमारे पास कौन आता है, डाइस्टेज आता है, ठीक है। ये जो एंजाइम है ये काम करता है। सेम तरीके से माल्टेज जो है वो आपका कन्वर्जन करता है माल्टोज का, माल्टोज का ग्लूकोज के अंदर। ये जो एंजाइम है ना बेटा माल्टेज है, ठीक है, ए है ये, सॉरी टाइपो एरर है थोड़ा सा, ये माल्टेज है बेटा, ठीक है। इन्वर्टेज की बात करोगे बेटा, इन्वर्टेज हमने अभी पढ़ा था, जो इन्वर्जन ऑफ केन शुगर में काम आता है, जो आपका बेसिकली क्या करता है, जो शुगर है या सुक्रोज है उसको कन्वर्ट कर देता है glucose <clears throat> as well as fructose में। और वहां पर आपको पता है क्योंकि एक पार्ट की स्पेसिफिक रोटेशन ज्यादा है तो ओवरऑल सॉल्यूशन ऐसा दिखता है कि वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी से लीवो रोटेटरी में कन्वर्ट हो गया है। एक डाउट और आया था किसी का, मुझे यहां से याद आया कि सर ये कैपिटल डी, सर ये कैपिटल डी और कैपिटल एल का क्या मतलब है, ये कैपिटल डी और कैपिटल एल का क्या मतलब है। तो मैं आपको ये भी बताता हूं, मैं पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब भी आपको एक बार समझा देता हूं ताकि आपको ये गड़बड़ ना हो कि इनका, इन नोटेशन का हम लोग यूज क्या करते हैं। और अल्फा और बीटा जो है मैं इनको भी साथ में समझा देता हूं ताकि पूरा का पूरा नॉमेनक्लेचर जो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। सेम तरीके से अगर मैं जाइमेज की बात करूंगा तो जाइमेज क्या करता है, आपका जो ग्लूकोज है उसको फर्दर इथेनॉल के अंदर वो तोड़ देता है। <clears throat> ये आपके एंजाइम्स हैं जिनकी हम बात करें, याद रख लेना ये बहुत, अ, इंपॉर्टेंट है, इनको याद करना बहुत जरूरी है। अब देखो आपका ये जो सारा पार्ट है ना, ये स्टार्ट होता है आपका रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन से। मैंने पहले ही बताया था बट ठीक है एक बार और बता देता हूं। हमारा ये सारा पार्ट जो स्टार्ट होता है ये रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन से होता है। पहले रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन को समझते हैं। रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन मतलब किसी के रेस्पेक्ट में, किसी के रेस्पेक्ट में क्या कॉन्फ़िगरेशन आ रहा है उसको समझते हैं। इसका जो बेसिस है वो होता है आपका ग्लिसरल्डिहाइड होता है। इसका जो बेसिस होता है ना वो होता है ग्लिसरल्डिहाइड बेटा। इसका जो बेसिस होता है वो होता है ग्लिसरल्डिहाइड। देखो याद रख लेना, ग्लिसरल्डिहाइड जो है आपका वो होता है सी एच ओ, ये होता है आपका बेटा <coughs> ग्लिसरल्डिहाइड जो होता है ये होता है। अब इसकी अगर मैं मिरर इमेज बनाऊंगा बेटा, इसकी मिरर इमेज बनाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये सी एच हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा एच, ये हो जाएगा बेटा O H and this will be C H two O H. देखो ध्यान से, ये जो ग्लिसरल्डिहाइड है ये दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब ये वाले पार्ट जो है इसमें जो ओ एच है वो राइट साइड में है, ओ एच जो है वो राइट साइड में है, वो ओ एच जो है वो आपका राइट साइड में है, और इस केस में जो ओ एच है वो आपका लेफ्ट साइड में है। ये आपका बेसिस है, ये आपका बेसिस है। तो कहने का मतलब क्या होता है, जहां पर राइट साइड में होता है उसको हम बोलते हैं डी ग्लिसरल्डिहाइड, इसको हम बोलते हैं डी ग्लिसरल्डिहाइड। और जो राइट लेफ्ट हैंड साइड में होता है उसको हम बोलते हैं एल ग्लिसराल्डिहाइड, ठीक है, ये बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब इसके रेस्पेक्ट में हम हमेशा क्या देखेंगे, अब कंपैरिजन होता है सभी के सभी आपके मोनोसेकेराइड्स का, जितने भी आपके मोनोसेकेराइड्स हैं उनका कंपैरिजन होता है। मोनोसेकेराइड्स का कंपैरिजन इसी के अंडर आता है बेटा, ठीक है। अब होता क्या है, जितने भी मोनोसेकेराइड्स देखोगे आपको उनका देखना है, आपको उनका देखना है पेनल्टीमेट कार्बन को देखना है, आपको उनके पेनल्टीमेट कार्बन को देखना है। पेनल्टीमेट समझते हो ना, लास्ट वाले कार्बन से पहला वाला कार्बन, लास्ट वाले कार्बन से पहले वाला कार्बन is penultimate carbon. अब आप उसमें देखोगे आपको स्ट्रक्चर कई सारी देखने को मिलती हैं, आपको कई सारी स्ट्रक्चर देखने को मिलती हैं। यहाँ पे आता है C H two O H. मैं एक जनरल स्ट्रक्चर आपको लेके बता रहा हूँ, कुछ भी हो सकता है, मैं एक जनरल स्ट्रक्चर आपको लेके बता रहा हूँ। इस केस में ये लास्ट वाला है, इससे पहले वाला कार्बन ये है, इसमें ओ एच यहाँ पे भी प्रेजेंट हो सकता है बेटा, और इस केस में आप देखोगे <clears throat> इसमें ओ एच इस तरफ भी प्रेजेंट हो सकता है। तो बिल्कुल आपको देखने में ऐसा ही लगेगा कि ये मैं बात कर रहा हूं ग्लिसरल्डिहाइड जैसे, ग्लिसरल्डिहाइड जैसी ही बात कर रहा हूं इसके अंदर कि यहां पे पेनल्टीमेट कार्बन तो ये वाला हो गया, लास्ट वाले से पहला वाला, लास्ट वाले से पहला वाला कार्बन तो यही हो गया। इस केस में अगर ये आपका राइट हैंड साइड पे है तो इसके साथ मैं डिनोट, अ, डिनोट करूंगा कैपिटल डी को, और अगर ये आपका लेफ्ट हैंड साइड में है तो इसको मैं डिनोट करूंगा आपका एल, ठीक है। तो ये रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन का पार्ट है। I hope now this part is clear. देख लो भाई अच्छे से, इसको देख लो भाई अच्छे से, ये इलेवेंथ का पार्ट है। देख लो भाई इसको ध्यान से देख लो, ये आपका, ये आपका रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि इसके रेस्पेक्ट में मैं पोजीशन को देख रहा हूं, इसके रेस्पेक्ट में पोजीशन को देख रहा हूं बेटा, ठीक है। अब जो दूसरा पार्ट आता है आपका, जो सेकंड पार्ट आता है बेटा, उसको भी मैं बता देता हूं कि आपके पास क्या था, एक वाइट लाइट थी बेटा, आपके पास क्या था, एक वाइट लाइट। ये बिल्कुल स्टार्टिंग में पढ़ाया जाता है, जब आप इलेवेंथ में स्टार्ट करते हो ना ऑप्टिकल एक्टिविटी को, तब पढ़ाया जाता है। ये आपकी वाइट लाइट है जो हर डायरेक्शन में मूव करती है, ये आपकी जो नॉर्मल लाइट है ये हर डायरेक्शन में मूव करती है, ये आपकी नॉर्मल लाइट है जो आपकी हर डायरेक्शन में मूव करती है बेटा। अब इसको अगर मैं पास करता हूं बेटा, इसको मैं पास करता हूँ प्रिज्म से, तो बेसिकली पास होने के बाद क्या हो जाएगा, ये डायरेक्शन जो है इसकी केवल एक ही साइड की रह जाएगी, बाकी फिल्टर जो है वो सबको काट देगा। ये जो आपका फिल्टर लगा हुआ है यहाँ पे, ये जो आपका फिल्टर लगा हुआ है या फिर जो आपका प्रिज्म है जिसको हम बोलते हैं निकोल प्रिज्म, जिसको हम बोलते हैं निकोल प्रिज्म, ये क्या कर देगा, इस नॉर्मल लाइट को कन्वर्ट कर देगा किसमें, प्लेन पोलराइज लाइट में। ठीक है, ये कन्वर्ट कर देता है इसको प्लेन पोलराइज लाइट में, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं पीपीएल, इसको बोलते हैं पीपीएल, इसमें कन्वर्ट कर देता है। अब इस प्लेन पोलराइज लाइट को मुझे क्या करना है, एक ट्यूब से पास करना है जो वन डेसीमीटर लॉन्ग होती है और उसके अंदर कोई भी एक सॉल्यूशन पड़ा होता है। ठीक है, इसके अंदर एक सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट है, मान लिया किसी भी एक कार्बोहाइड्रेट का इसके अंदर सॉल्यूशन है, ग्लूकोज हो सकता है, फ्रक्टोज हो सकता है, सुक्रोज हो सकता है, माल्टोज हो सकता है, कोई भी एक हो, मैंने इसके अंदर डाल दिया है। देखो इसके अंदर पॉसिबिलिटी क्या आएगी, पहली बात इससे पास करने के बाद जो लाइट है वो एज it is चली जाए, मतलब क्या हो जाएगा, नो रोटेशन। यहाँ पे क्या हो जाए बेटा, कोई भी रोटेशन ना हो, प्लेन पोलराइज लाइट जैसी थी वैसी ही रहे। इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकली इनएक्टिव, इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकली इनएक्टिव। ये सब्सटेंस क्या पता चल जाएगा कि ये सब्सटेंस जो है ऑप्टिकली इनएक्टिव है, हमारे काम का नहीं है। बट हमने ये भी देख लिया था कि जितने भी आपके कार्बोहाइड्रेट है वो मोस्टली ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। अब यहाँ पर और क्या केस हो सकता है बेटा, एक केस तो हो सकता है कि ओरिजिनली तो प्लेन पोलराइज लाइट यहाँ पे थी, बट ये डिफ्लेक्शन दिखा दे कुछ इस तरीके से, मतलब ये पॉजिटिव साइड में, मतलब क्लॉकवाइज रोटेट कर दे, इस प्लेन पोलराइज लाइट को ये क्लॉकवाइज रोटेट कर दे। ये जो कंपाउंड है ना, कंपाउंड में जाने के बाद प्लेन पोलराइज लाइट जो है वो क्लॉकवाइज रोटेट हो गई बेटा। इसी को हम यूज करते हैं पॉजिटिव साइन से, या आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी, इसको हम बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी, या इसको स्मॉल डी से भी इंडिकेट करते हैं, स्मॉल डी से भी इंडिकेट करते हैं। ये आपका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है, ये आपका एब्सोल्यूट पार्ट है। तो यहाँ पे प्लस साइन मतलब प्लेन पोलराइज लाइट जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट हो गई जब इस कंपाउंड से पास किया। तो ये कंपाउंड क्या है, पहली बात तो this compound is optically active. ये कंपाउंड क्या बता रहा है कि ये भैया ऑप्टिकली एक्टिव है डेफिनेटली, और कैसा है, ये पॉजिटिव वाला है, क्योंकि प्लेन पोलराइज लाइट जो है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में आपकी रोटेट हो गई। बेटा एक और कंडीशन हो सकती है, देखो इस केस में एक और कंडीशन हो सकती है कि अब की बार यूजुअली प्लेन पोलराइज लाइट इधर थी, अब की बार वो क्या कर दे, इसको इस तरफ रोटेट कर दे, मतलब क्या है, एंटी क्लॉकवाइज कर दे।
इसको क्या कर दे, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर दे बेटा। अगर ऐसा कर देगा वो तो इसको मैं बोलूँगा लीवो रोटेटरी कंपाउंड, या फिर इसी को स्मॉल एल से दिखाते हैं, या इसी को नेगेटिव से शो करते हैं, या इसी को हम लोग नेगेटिव से शो करते हैं। और ये भी ये बताता है कि ये कंपाउंड क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका मतलब क्या है, आपको समझ में आ गया होगा इसका मतलब क्या है। देख लो भाई, जिसको भी डाउट आ रहा था मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया बेटा। कैपिटल डी कैपिटल एल का मतलब, स्मॉल डी स्मॉल एल का मतलब, पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब। डन है, डन है। चलो जी, आशा करता हूं ये पूरा पार्ट आपका अब क्लियर हो गया होगा। अब चलो coming back to the topic, हम बात कर रहे थे एंजाइम्स की, हम बात कर रहे थे एंजाइम्स की। उसके बाद अब जो नेक्स्ट पोर्शन आता है वो आता है आपका विटामिन्स का, ठीक है। विटामिन्स के केस में देखोगे विटामिन्स अगेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है required in the diet in small amounts to perform specific biological functions for normal maintenance of optimum growth and health. तो आप देखोगे बेटा ये जो है आपके माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंदर आते हैं। आपके जो विटामिन्स है ना, विटामिन्स एंड मिनरल्स, ये आपके माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंदर आते हैं। ये मैक्रो नहीं है। मैक्रो में तो मैं आपको बता दिया था कि आपका कार्बोहाइड्रेट रहेगा, प्रोटीन रहेगा और फैट रहेंगे। ये आपके मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। माइक्रो में आपका विटामिन्स एंड मिनरल्स आ जाएगा। ये बहुत कम अमाउंट में एक्चुअली में रिक्वायर्ड होते हैं, बट हाँ आपकी ग्रोथ के लिए, आपकी वाइटैलिटी के लिए इनकी ज़रूरत हमको ज़रूर पड़ती है, क्योंकि ये बॉडी का मेंटेनेंस रखते हैं। अगर ये खाली होने शुरू हो गए, डेफिनेटली आपकी बॉडी में कोई ना कोई डेफिशिएंसी आ जाएगी, आपको वीकनेस आने लग जाएगी, आपकी स्किन थोड़ी अजीब सी हो जाएगी, आपकी बोन्स जो है वो पेन करने लग जाएंगी, आप वो फीवरिश जैसा महसूस करोगे, आपकी एपेटाइट जो है वो कम हो जाएगी। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं जिनकी डेफिशिएंसी से ये सब हो सकता है। और आज के टाइम पे हमारी डाइट में हम जानते हैं <clears throat> proper diet तो कोई भी नहीं लेता है। आज का लाइफस्टाइल ऐसा हो गया है कि बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग हो गई हैं, जंक फूड हो गया है इतना सारा, हम कोई ना कोई मील स्किप कर देते हैं, जितनी चीज़ें पहले अवेलेबल थी नेचुरली सीजन वाइज वो अब अवेलेबल नहीं है, और कितनी सारी चीज़ें तो पेस्टिसाइड वगैरह के साथ मिलकर बनाई जाती हैं। तो आप देख रहे हो कि वो धीरे-धीरे करके जो एफिशिएंसी है उन सब फूड मटेरियल की वो कम होती जा रही है। तो इसलिए आप देखो कि आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ गए हैं जो लोगों के अंदर विटामिन डेफिशिएंसीज को बताते हैं। एक नॉर्मल सा टेस्ट होता है, उसको आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से विटामिन की आपके अंदर डेफिशिएंसी है, और उससे काफ़ी ज़्यादा अगर डेफिशिएंट हो गया है तो आपको बहुत ज़्यादा रेयर कॉन्सिक्वेंसेस देखने पड़ सकते हैं। सबसे कॉमन आज के टाइम पे जो मुझे लगता है, जो बहुत यूजली सबके अंदर ये डेफिशिएंट रहता है, एक तो विटामिन बी ट्वेल्व हो गया आपका, और एक आपका विटामिन डी थ्री। ये ऐसे कॉमन है क्योंकि डी थ्री आपका मिलता है सनलाइट से। अब मैक्सिमम लोग तो घर में बैठ के पढ़ाई करते हैं या ऑफिस वाले लोग ऑफिस के अंदर बैठते हैं, तो जब धूप निकलती है तब तक उनको पता ही नहीं चलता है, और जब धूप चली जाती है तब वो ऑफिस से निकलते हैं या स्कूल वगैरह से या अपनी कोचिंग से निकलते हैं। तो काफ़ी सारे लोगों को वो धूप जो थी वो मिल नहीं पा रही है, और फूड से इतना ज़्यादा आप कंज्यूम कर नहीं सकते हैं।
तो इसलिए वो विटामिन डी थ्री की एफिशिएंसी, डेफिशिएंसी बहुत जल्दी हो जाती है। और सेम आपका बी ट्वेल्व का है, उसकी भी बहुत जल्दी डेफिशिएंसी होती है। आपको कॉन्सिक्वेंस तुरंत देखने लग जाएंगे, आप वीक होते जाओगे, आपको बहुत अंदर से ऐसा लगेगा कि लेथर्जिक फील हो रहा है, एनर्जी नहीं है बॉडी के अंदर। ऐसे बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो इनकी वजह से होते हैं। तो आप सोच सकते हो कि कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है विटामिन की हमारी लाइफ के अंदर, ठीक है। चलो अगर बात करते हैं, हमारे पास कई सारे ऐसे विटामिन्स हैं जो फैट सॉल्युबल होते हैं और कई सारे ऐसे हैं जो वाटर सॉल्युबल होते हैं। अब जो वाटर सॉल्युबल हैं वो तो हम बहुत जल्दी कंज्यूम कर सकते हैं और बहुत जल्दी आपके काम करना भी शुरू कर देंगे। जो फैट सॉल्युबल हैं उनको थोड़ा सा टाइम लगता है, उनके लिए हमको फैट की भी ज़रूरत रहती है। इसलिए डाइट में ऐसा बोला जाता है कि भाई सब चीज़ों का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर मैं फैट सॉल्युबल की बात करूं तो हमारे पास पूरी कैटेगरी आती है vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K, और बहुत सारे ऐसे फूड हैं जिनसे ये आपको मिल जाता है। वाटर सॉल्युबल के केस में बात करूं तो vitamin B complex, B complex के अंदर काफी सारी चीजें आती हैं। आपके आठ अलग अलग बी विटामिन बी आते हैं बेसिकली इसके अंदर, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine and B twelve आता है, जिसमें आपको पता ही होगा कि बी ट्वेल्व तो बहुत कॉमन है, जिसको हम बोलते हैं साइनोकोबालामिन, जिसको हम बोलते हैं साइनोकोबालामिन। बी वन की बात करेंगे तो थायमीन बोलते हैं इसको। बी टू की बात करते हैं तो राइबोफ्लेविन बोलते हैं। बी टू जो है ये बी है बेटा, this is B. B two जो है इसको हम बोलते हैं राइबोफ्लेविन। इसकी भी कमी से एक अगर बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी हो गई है, एक, एक डिजीज होती है जिसको हम बोलते हैं चेलियोसिस, वो हो जाती है। मैं बताऊंगा आगे, आगे बताऊंगा आपको। बी थ्री जो है उसको हम नियासिनामाइड या नियासिन भी बोलते हैं, जो आजकल बहुत कॉमन चल रहा है। बी फाइव जो है वो आपका पेंटोथेनिक एसिड होता है। बी सिक्स पायरॉक्स पायरिडॉक्सिन होता है आपका। बी सेवन is biotin, जो आपके हेयर नेल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बी नाइन जो है बेटा वो आपका फॉलिक एसिड होता है। बी नाइन जो है वो फॉलिक एसिड होता है। बी ट्वेल्व जो है उसको हम बोलते हैं साइनोकोबालामिन। और इसके बाद आता है सिट्रस फूड के अंदर जो मिलने वाला है वो आता है आपका बी ट्वेल्व। काफ़ी बड़ी लिस्ट है देखो इसकी, काफ़ी ही बड़ी लिस्ट है, और इनको याद रखना, देखो ये याद रखना। इवन आप फ्यूचर में भी जब आप यूज़ करोगे आपको तो बहुत ज़रूरत पड़ेगी, बीइंग अ डॉक्टर आपको इन सब चीज़ों की नॉलेज की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो मैं मैं तो क्या ही बताऊंगा, मैं तो एक केमिस्ट हूँ ये समझ लो, मैं केमिस्ट्री के साथ डील करता हूँ, आप लोग तो प्रॉपर बायोलॉजी के साथ डील करते हो, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आता होगा कि इन सब का एक्चुअल मतलब क्या है, और आप पढ़ भी चुके होगे, क्योंकि ये बायोमोलिक्यूल जो है ये सेम केमिस्ट्री में भी आता है और सेम आपके बायोलॉजी के अंदर भी आता है, ठीक है। <clears throat> चलो अगर मैं बात करूंगा विटामिन ए जो है ये आपका मिल्क प्रोडक्ट हो गए, एग हो गए, फिश हो गई, कैरेट हो गया, इन सब में इसका अमाउंट अच्छा खासा होता है और it it helps in improving eyesight and provides immunity. तो बॉडी की इम्यूनिटी जो है वो इस पर बहुत डिपेंड डिपेंड करती है। इससे अगर आप इसकी आपको अगर बेसिकली डेफिशिएंसी हो गई तो आपको नाइट ब्लाइंडनेस जो है वो होने के चांसेस होते हैं, ठीक है।
विटामिन बी की बात करें तो बहुत सारे ऐसे फूड हैं, बी आपको उसके अंदर मिल जाता है। <coughs> नॉन वेज में अगर मैं बात करूं, चिकन हो गया, रेड मीट हो गया, टूना हो गई, मिल्क प्रोडक्ट में चीज़ हो गई, मिल्क हो गया, इन सब के अंदर डेयरी प्रोडक्ट के अंदर आपको ये मिल जाता है। It helps in the formation of RBC and support proper growth and metabolism. और यहां से आपको स्किन डिसीज सबसे ज्यादा देखने को मिलती हैं। स्किन डिसीज हो गई आपकी, जिस जो मैंने आपको बताया था चेलियोसिस जो होता है वो स्किन डिजीज है, वो आपको मिल जाएगी। वो बेसिकली राइबोफ्लेविन की कमी की वजह से होती है। और सेम तरीके से आपको बेरी बेरी जो है डिजीज वो हो जाती है। बायोलॉजिकली आप सारी डिजीज को जानते हो तो आप वहां से आप इसको करस्पॉन्डिंगली पढ़ सकते हो। आ, मैं इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं करूंगा उसमें क्योंकि वो फिर पूरा बायोलॉजिकल एक्टिविटी में चला जाएगा, ठीक है। <clears throat> अगर मैं विटामिन सी की बात करूं तो ब्रोकली हो गया, स्प्राउट्स हो गए, स्पिनच हो गई, टमाटोज हो गए, ऑरेंज हो गए, सिट्रसी फूड हो गए, उसके अंदर आपको विटामिन सी बहुत आसानी से मिल जाएगा। And it helps in the growth and repairing of the tissue. तो रिपेयरिंग के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड और आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। अगर इसकी कमी हो जाती है तो एक आपके पास डिजीज होती है जिसको हम बोलते हैं स्कर्वी, आपको स्कर्वी हो जाएगा, ठीक है। I hope this part is clear, I hope this entire. अगर आपको फिर भी लगता है कि किसी डिजीज के बारे में आपको और ज़्यादा जानना है तो मुझे डेफिनेटली बता देना, ठीक है, मुझे बता देना। चलो जी, विटामिन डी जो है ये तो मतलब बहुत भयंकर है, इसकी कमी जब हो जाती है तो रिकेट्स हो जाता है आपको, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा डेंजरस है बेटा। ये आपका जो बॉडी के अंदर कैल्शियम है उसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। अगर कैल्शियम ही आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होगा तो आपकी बोन्स जो है ना वो बहुत वीक होने लग जाएंगी, टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी, ब्रेक होने का चांसेस बहुत बढ़ जाता है उस केस में। So it helps in the absorption of calcium and required for the healthy bones. तो आप देखोगे एक्सपोजर टू सनलाइट सबसे बेस्ट है। आप शुरुआत में मॉर्निंग में उठ के 10 से 20 मिनट अगर ले लोगे तो आपकी बॉडी पूरी रिचार्ज हो जाएगी विटामिन डी के। मतलब सोलर सेल की तरह समझ लो खुद को कि जब स्किन से एब्जॉर्ब होता है तो विटामिन डी जितना भी वो सारा ले लिया जाता है, ठीक है। <clears throat> आप अगर देखोगे टूना हो गई, फिश हो गई, फिश लिवर ऑयल हो गया, ये सारे के सारे विटामिन डी के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं। विटामिन ई जो है वो आपकी स्किन, आपके हेयर हो गए, आपके नेल्स हो गए, उनके लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है बेटा। तो ये आपका सनफ्लावर ऑयल हो गया, सोयाबीन हो गई, पीनट्स हो गए, नट्स हो गए, हेजल नट्स हो गए, इनके अंदर काफ़ी अच्छा खासा मिलता है। And it provides antioxidant to the body. तो बॉडी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट की बहुत ज़रूरत है क्योंकि काफ़ी सारी रिएक्शंस में मुझे एंटीऑक्सीडेंट की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। कई बार ऐसा होता है जो चाय वगैरह होती है, मतलब जो ग्रीन टी या इस टाइप की जो स्पेशल टी है, उनमें भी कुछ कुछ अमाउंट एंटीऑक्सीडेंट का होता है अच्छा खासा। सो बेसिकली इसकी डेफिशिएंसी से आपके नर्वस सिस्टम पे, आपकी मसल्स पे बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। सेम तरीके से अगर मैं बात करूं विटामिन के की, तो स्पिनच हो गया, टर्निप हो गया, पार्सली हो गया, इस टाइप के जो ग्रीन फूड्स हैं, इवन आपका बनाना हो गया, वो बहुत रिच सोर्स है आपका पोटेशियम का। आ, तो विटामिन के जो है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। And helps in regulating the process of blood clotting. Blood clotting में सबसे ज़्यादा हेल्प यही करता है। और अगर ये नहीं हुआ तो डिफेक्टिव कोगुलेशन जो है आपका वो हो जाएगा, On coagulation of blood leading to the death, क्योंकि कोगुलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको कोई भी इंजरी होती है, अगर ये कोगुलेशन नहीं हो पा रहा है तो आप समझ लो संकट में हो बहुत ज़्यादा, ठीक है। I hope this entire part is clear. तो विटामिन की हिस्ट्री जो है वो बहुत अच्छी है, इनकी डिजीज़ के बारे में आपको ज़्यादा पता होना चाहिए। ऑल दो मैं अगर बात करूं क्वेश्चन के मामले में तो बायोलॉजी में इस तरीके के क्वेश्चन बहुत मिलेंगे जो डिजीज से कोरिलेट करेंगे। केमिस्ट्री के अंदर थोड़े कम नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, बट विटामिन से आते जरूर नहीं, ये याद रख लेना, विटामिन से जरूर पूछे जाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। चलो, और हर साल ऐसा होता है बायोमोलिक्यूल में से दो क्वेश्चन कंफर्म है, या तो वो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन में से पूछेगा, या वो प्रोटीन विटामिन में से पूछेगा, या फिर वो कार्बोहाइड्रेट और विटामिन में से पूछेगा। ऐसा ट्रेंड मैं देखता आ रहा हूं, तो इस साल भी आप एक्सपेक्ट कर लो कि दो क्वेश्चन आपके पास आएंगे ही आएंगे। और बीइंग अ बायोलॉजी स्टूडेंट आप गलती तो नहीं करते हो उसके अंदर, तो ये तो मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि आप सही ही करके आओगे। अब बात करते हैं लास्ट पार्ट की, which is nucleic acid. ये सबसे काम की चीज है, मतलब भयंकर चीज है ये। क्या है basically, two type of nucleic acids are found in biological system. तो एक होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड जिसको हम बोलते हैं डीएनए, और दूसरा होता है आपका राइबोन्यूक्लिक एसिड जिसको हम बोलते हैं आरएनए। आपको पता ही है काफी सारी ग्रोथ के लिए हमारे <clears throat> gene decide करने के लिए इनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बायोलॉजी में तो बहुत बड़ा पोर्शन है जो आपका ट्रांसक्रिप्शन आता है, आपका ट्रांसपोर्टेशन आता है, कटिंग जो होती है डीएनए की, हेलिकल स्ट्रक्चर अनफोल्ड होती है, आरएनए किस तरीके से बनता है, किस तरीके से दोबारा कॉइल करते हैं, किस तरीके से रीजनरेट करते हैं खुद को, वो सारी प्रोसेस आपने पढ़ी हुई है। मतलब मुझे पता है वो चीज़, क्योंकि मैं भी बायोलॉजी स्टूडेंट रह चुका हूँ। तो मैंने इलेवन ट्वेल्थ में दोनों मेरे पास थे, मैथ भी था और बायोलॉजी भी था। तो उस टाइम पे ट्वेल्थ में आते आते ये पूरी मैकेनिज्म जो होती है, सेंट्रल डोगमा वाली जो होती है, जितनी भी चीज़ें हैं वो सब मैंने खुद पढ़ी हुई हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग है एक्चुअली में, बड़ा मज़ा आता है इनको पढ़ने में, इनको समझने में, और क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी आते हैं इनसे, ठीक है। तो हमारे पास दो तरीके के न्यूक्लिक एसिड होते हैं बेटा, एक होता है डीएनए और एक होता है बेटा आरएनए। अब जरा इनको डिटेल में समझते हैं, इनके अंदर क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है। अब न्यूक्लिक एसिड को देखोगे, ये बेसिकली एक पॉलीमर है किसका, न्यूक्लियोटाइड्स का। और न्यूक्लियोटाइड जो है ना वो दो चीजों मिल, मिलकर बना हुआ है, एक है न्यूक्लियोसाइड और एक है आपका फॉस्फेट। जब ये दोनों कंबाइन करते हैं आपस में तब आपका क्या बनता है, न्यूक्लियोटाइड बनता है, जिसका पॉलीमर जो है उसको हम बोलते हैं न्यूक्लिक एसिड। <coughs> अगर आप देखोगे न्यूक्लियोसाइड जो है उसके अंदर भी दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो है आपका बेसिस जिसमें आपके आते हैं प्यूरिन और पिरिमिडीन, और दूसरा जो आता है आपका आता है शुगर, जिसके अंदर दो पार्ट हैं, राइबोस एंड डीऑक्सी राइबोस। इसलिए आपके पास डीएनए और आरएनए जो है वो दो पार्ट बनते हैं। इसको जरूर याद रख लेना, ये बड़ी काम की चीज है। नोट कर लो इसको भाई, नोट कर लो इसको।
Done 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 done. चलो जी, अब एक एक करके समझते हैं भैया, एक करके समझते हैं। पहले न्यूक्लियोटाइड को देखते हैं, जिसके अंदर न्यूक्लियोसाइड वाला पार्ट भी है और फिर आपके साथ फॉस्फेट ग्रुप भी लगा हुआ है। <clears throat> न्यूक्लियोसाइड में क्या था आपके पास, एक नाइट्रोजनस बेस था, साथ में शुगर थी, उसके साथ अगर फॉस्फेट भी अटैच है तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्या बनता है आपका, न्यूक्लियोटाइड का बनता है बेटा। तो न्यूक्लियोटाइड बेसिकली तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, एक आपका बेस है उसकी रिक्वायरमेंट है, साथ में एक आपकी शुगर है और फिर साथ में एक आपका फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, ठीक है। <clears throat> आगे चल के प्रोसेस आपने बायोलॉजी में पढ़ोगे तो एटीपी का फॉर्मेशन कैसे होता है, एटीपी से एनर्जी कैसे रिलीज होती है, वो सारा इसी के अंदर आता है, वो डीएनए आरएनए वाले पार्ट में आता है, बट वो बायोलॉजिकल पोर्शन है, यहाँ पर हम लोग उतनी चर्चा नहीं करते हैं इसके बारे में, ठीक है। अगर मैं बात करूँगा कौन कौन से शुगर है हमारे पास, आप देखोगे आपके पास यहाँ पे डीऑक्सीराइबोज भी आता है बेटा और आपके पास राइबोज भी आता है इस स्ट्रक्चर के अंदर। मेरे ख्याल से ये स्ट्रक्चर आधी अधूरी मुझे क्यों दिख रही है, ये स्ट्रक्चर मुझे आधी अधूरी क्यों दिख रही है, ठीक है बेटा। इसको अगर आप देखोगे ये हो गया सी ओ सी हो गया बेटा, ये आपका सी हो गया इधर, ठीक है, ये आपका सी हो गया इधर, ये हो गया सी इधर, ठीक है। सॉरी ये शायद आधी अधूरी स्ट्रक्चर ही बनी है, आधी अधूरी स्ट्रक्चर ही बनी है, बट ठीक है कोई नहीं, हम काम चला लेंगे, हम काम चला लेंगे, ठीक है। <clears throat> इस तरीके से देखोगे आप ये हो गया, इस तरीके से देखोगे आप ये हो गया, इस तरीके से आप देखोगे ये हो गया, और इस तरीके से देखोगे आप ये हो गया, ये बन गया पूरा स्ट्रक्चर बेटा, ठीक है। सेम अगर मैं बात करूं ये पूरा स्ट्रक्चर आपका बन जाएगा, देख लो भाई, देख लो ये स्ट्रक्चर आपका बन चुका है, ठीक है, ये स्ट्रक्चर आपका बन चुका है। इसको ध्यान से देख लो बेटा, इसको ध्यान से देख लो। एक है आपका डीऑक्सीराइबोस और एक है आपका राइबोस।
ठीक है, अगर आप देखो कि केवल पूरी स्ट्रक्चर में आपको एक ही डिफरेंस देखने को मिलेगा, डीऑक्सीराइबोज और राइबोस में एक डिफरेंस देखने को मिलेगा कि यहाँ पर आपको OH देखने को मिल जाता है, जबकि यहाँ पर आपको H ही देखने को मिलता है। सेकंड पोजीशन पे आपको केवल इतना डिफरेंस देखने को मिलेगा। ये सॉरी, ये सी एच टू ओ एच नहीं होगा बेटा, ये केवल OH होगा, ये केवल OH है, ठीक है, ये केवल OH है बेटा। पूरी स्ट्रक्चर आइडेंटिकल है, बस डिफरेंस केवल आपको उस पोजीशन में देखने को मिलेगा, एक में OH है और एक में नहीं है। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? <coughs> राइबोस का ही पार्ट है ये दोनों, तो एक में डीऑक्सीराइबोस और एक राइबोस है। क्लियर है? चलो जी, अब आगे की बात करेंगे। हमारे पास जो नाइट्रोजनस बेसिस आते हैं वो, अ, प्यूरिन्स एंड पिरिमिडीन्स आते हैं। अगर मैं बात करूंगा पिरिमिडीन्स की, तो इनके अंदर केवल एक ही रिंग होती है, इनके अंदर केवल एक ही रिंग होती है। इसमें आप देखोगे साइटोसिन होता है, यूरासिल होता है, आपका थायमीन होता है, ठीक है। आपने देखा होगा ए टी जी सी जैसे वाला होता है, डीएनए के स्ट्रक्चर में ए टी जी सी होता है ना, ए टी, अ, दो बॉन्ड के साथ कनेक्टेड होते हैं और जी सी जो है वो आपके तीन बॉन्डेड, अ, बॉन्ड के साथ कनेक्टेड होते हैं। मतलब ऐसा बोलते हैं आए थे दो के साथ और चले गए तीन के साथ, तो ए टी आए थे दो के साथ तो उसके अंदर दो बॉन्ड होते हैं, चले गए मतलब सी टी तीन के साथ। तो ये आपको डीएनए और आरएनए में, आरएनए में भी इनका डिफरेंस भी पता चलेगा कि कौन-कौन से इनके अंदर होते हैं या नहीं होते हैं। तो आपको जो साइटोसिन हो गया, आपका जो साइटोसिन हो गया, सी जो है और जो आपका टी है, ये तो आपको डीएनए में देखने को मिल जाएंगे। ये जो यू है ये आपको देखने को मिलता है किसके केस में, केवल आरएनए के केस में देखने को मिल जाता है। स्ट्रक्चर देख लो भाई इनकी, स्ट्रक्चर देख लो, वो बड़ी काम की है। स्ट्रक्चर देख लो इनकी, ये बड़ी काम की है। स्ट्रक्चर देख लो, ये बड़ी काम की है, ठीक है, ये बहुत हेल्प करेगी आपकी समझने के लिए। और आप जानते ही हो वैसे भी। अगर मैं बात करूंगा प्यूरिन्स की, तो इनके अंदर दो रिंग मिलती हैं आपको। प्यूरिन्स के अंदर आपको जनरली क्या होता है, दो रिंग देखने को मिल जाती हैं, इनके अंदर आपको दो रिंग देखने को मिलती हैं। ओके, मुझे लगता है यहाँ पे स्ट्रक्चर में फिर से कुछ गायब है। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया आपका एन, ये हो गया कनेक्टेड, ये हो गया कनेक्टेड, ये हो गया कनेक्टेड, ये हो गया कनेक्टेड, ये हो गया कनेक्टेड। ठीक है, इसको अगर मैं देखूंगा, ये हो गया आपका कनेक्टेड, ठीक है, ये हो गया आपका connected, this is connected and this is connected. ठीक है, इसको अगर मैं देखूंगा, ये आ जाएगा डबल बॉन्ड इधर आएगा बेटा, डबल बॉन्ड इधर आएगा बेटा, और डबल बॉन्ड इधर आएगा, ये ऊपर कनेक्टेड है एन एच टू से। ठीक है, और इधर अगर मैं देखूंगा तो N double bond C H हो गया बेटा, और ये आपका एच से जुड़ा ही हुआ है। ठीक है, ये आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल गई किसकी, एडेनिन की। ठीक है, और फिर नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर होती है वो होती है आपकी ग्वानिन की। नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर है बेटा वो होती है आपकी ग्वानिन की।
नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर है वो बेटा आपकी होती है ग्वानिन की। तो आप देखोगे सी डबल बॉन्ड ओ हो गया, एक दो तीन हो गया इसका। इधर से देखोगे ये इससे जुड़ा हुआ है बेटा, ये सी एच जुड़ा हुआ है, ये एन जुड़ा हुआ है, इधर जुड़ा हुआ है, ठीक है। इधर देखोगे आप एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, इधर देखोगे आप एक डबल बॉन्ड आ जाएगा बेटा, और इधर देखोगे आप एक डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। ये स्ट्रक्चर होती है आपकी ग्वानिन की, क्लियर है। तो ये आपके प्यूरिन्स होते हैं जिनके अंदर दो रिंग होती हैं, पिरिमिडीन्स जो होते हैं उनके अंदर केवल एक ही रिंग देखने को मिल जाती है, क्लियर है। नाउ अगर डीएनए की बात करते हैं, ये बेसिकली आपका वॉटसन एंड क्रिक मॉडल की बात कर रहा हूं मैं, जो डीएनए की स्ट्रक्चर है वो आती है वॉटसन एंड क्रिक मॉडल से, तो उसी की मैं बात कर रहा हूं। तो इस केस में double helical model of DNA consist of two polynucleotide strands coiled in a right handed fashion manner. तो वो राइट हैंड फैशन मैनर में इस तरीके से कॉइल टाइप की स्ट्रक्चर बनती है, और दो आपको क्या चाहिए, पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड चाहिए, उन्हीं की मदद से ये आपका जुड़ता है। Now two strands are complementary to each other join together by hydrogen bond. वो दोनों ही जो आपके स्ट्रैंड्स होंगे वो कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं हमेशा। इस स्ट्रक्चर से ऐसे घूम घूम के चलती है, बहुत अच्छी स्ट्रक्चर देखती है, शायद मैंने ला रखी है वो स्ट्रक्चर, मैं आपको दिखा दूंगा एक बार, नहीं मिले तो आपकी बुक में भी दे रखी है, आप वहां से देख सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है आपका, सबसे पहले इसके अंदर दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड होंगे जो आपके कॉइल्ड फॉर्म में होंगे, और वो दोनों जो हैं कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर होते हैं, they are connected with hydrogen bonds. दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, इस तरीके से चलता है। Now two strands are anti parallel and they run in opposite direction. एक अगर ऐसे चलता है तो दूसरा इस डायरेक्शन में चलता है, याद रख लेना, ठीक है। ये आपको बहुत जरूरी है समझना, three to five and five to three इस तरीके से आपका चलता है। आप समझ ही गए होगे मैं क्या बात कर रहा हूँ। आगे मैं स्ट्रक्चर देख लेता हूँ कि मैं लाया हूँ, हाँ मैं लाया हूँ, मैं लाया हूँ, अभी आपको दिखाता हूँ। <clears throat> अगर बात करूंगा there are ten nucleotides per turn of the helix, तो ऐसा बोला जाता है पर टर्न आपके पास दस न्यूक्लियोटाइड होते हैं बेटा इसके केस में। And adenine form two hydrogen bond आए थे, मतलब एडेनिन थाइमिन के साथ जो है आपका वो दो बॉन्ड बनाता है, चले गए तीन के साथ, तो आपका सी जो है साइटोसिन जो है वो ग्वानिन के साथ तीन बॉन्ड बनाता है। तो ये मैंने आपको सिंपल ट्रिक बता दी थी, आए थे दो के साथ, चले गए तीन के साथ, ठीक है। तो ऐसा बोला जाता है कि ए के साथ डबल बॉन्ड टी का होता है और जी के साथ ट्रिपल बॉन्ड होता है सी का। ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है आपके। अब इस तरीके से आप देखोगे, देखो आपके पास ये स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, एक स्ट्रैंड ऐसे चलता है आपका और एक स्ट्रैंड आपका इस तरीके से चलता है, एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं, ठीक है। ये थ्री डैश एंड से जाएगा फाइव डैश की तरफ और वो थ्री डैश से फाइव डैश की तरफ इधर आएगा, ठीक है। काम की बात क्या है कि यहाँ पे टेन बेसिस पर स्ट्रैंड थे, तो ये डिस्टेंस कितनी होती है, थ्री थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम होती है। तो आप हर उसमें कितना डिफरेंस देखोगे, हर केस में आपको कितनी डिस्टेंस देखने को मिलेगी, क्योंकि दस पार्ट में आप इसको डिवाइड कर दो तो कितनी हो जाएगी, थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम की हो जाएगी। They are far far apart by three point four angstrom. तो यहाँ मैंने सारा बना रखा है, ए जी टी सी है, तो ए के लिए आए थे दो के साथ, चले गए तीन के साथ, फिर ये आपका हो जाएगा दो, फिर ये हो जाएगा तीन। इस तरीके से आपका ये पूरा स्ट्रक्चर है, बहुत सुंदर स्ट्रक्चर है। ये आपका जो मॉडल मैं बता रहा हूँ इसको हम बोलते हैं Watson and Crick model, clear है।
I hope this entire part is clear. देख लो भाई इस स्ट्रक्चर को अच्छे से देख लो। चलो जी <clears throat> ठीक है, तो अब बात करते हैं डीएनए वर्सेस आरएनए में। तो बस फर्क इतना है बेटा कि यहाँ पे क्योंकि डबल स्ट्रैंड थे, यहाँ पर केवल एक सिंगल स्ट्रैंड रहता है, बस इतना सा डिफरेंस है। ये आपका राइबोन्यूक्लिक एसिड है, वो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड है। वहाँ पर आरएनए के केस में आपके पास राइबोस शुगर है, वो मेन पार्ट है, जबकि उस केस में आपके पास क्या है, डीऑक्सी राइबोस शुगर है बेटा, ठीक है। यहाँ देखोगे आप ओ एच आ रहा है और यहाँ पर एच आ रहा है बेटा, केवल इतना डिफरेंस है। आई बात समझ में? यहाँ पर आप देखोगे एडेनिन आ जाएगा, यूरासिल आ जाएगा, ग्वानिन आ जाएगा, साइटोसिन आ जाएगा, ठीक है। इधर देखोगे आपके पास क्या आ जाएगा, एडेनिन आएगा, थाइमिन आएगा, ग्वानिन आएगा एंड साइटोसिन आएगा। तो आपका यूरेसिल इस केस में अलग आता है और वहां पे आपका थाइमिन अलग आता है। क्लियर है? ये डिफरेंस है आपका, ठीक है। जैसे वहां पे ए टी जी सी होता है, ऐसे यहाँ पे ए यू जी सी हो जाता है। क्लियर है? देख लो भाई, देख लो भाई, नोट्स में मे भी आपको थोड़ी क्लियर दिख जाए ये स्ट्रक्चर, बहुत छोटी है एक्चुअली में और इस पेज पे समा नहीं पा रही थी ये, ठीक है। तो आपको नोट्स में ये प्रॉपर दिख जाएगी। क्लियर है? ठीक है बेटा। अब आगे की बात करते हैं, एक पार्ट छोटा सा और आता है जिसको हम बोलते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, और उसके बाद इस सेशन को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। फिर क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। ये बेसिकली डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो है आपकी मोस्टली फॉरेंसिक साइंस में यूज की जाती है, matching of the suspect with evidence, जो एविडेंस पे आपके फिंगरप्रिंट्स मिले हैं उससे मैच करते हैं कोई भी एक पॉसिबल सस्पेक्ट को। एंड इसकी जो यूज होती है वो पेटर्निटी टेस्टिंग में भी होती है, मतलब identifying the father, and historical investigations में भी इसको यूज होता है कि कौन चीज़ कितनी पुरानी है। ये मिसिंग पर्सन की इन्वेस्टिगेशन में भी बहुत हेल्प करती है DNA fingerprinting. And same mass disaster जो होती है तो उसमें matching tissue to known DNA to identify victim, क्योंकि सबका डेटा होता है ऑलमोस्ट, तो वहां से आप मैच कर लेते हो कि किसके डीएनए के साथ कौन सी चीज़ मैच कर रही है, उससे आपको पता चल जाएगा कि आइडेंटिफाई कर पाओगे कि वो पर्सन कौन है। बाकी इसकी जो बायोलॉजिकल साइट है वो आप पढ़ते हो आपके बायोलॉजी में, तो मैंने केवल आपको एप्लीकेशन वाला पार्ट बताया है डीएनए फिंगरप्रिंट से रिलेटेड, जो कि काफी इंटरेस्टिंग है एक्चुअली में, और ये बहुत ज्यादा यूज होता है फॉरेंसिक में, तो बहुत ज्यादा यूज होता है, ठीक है। I hope this entire part is clear, I hope this entire part is clear. और यहाँ पे <clears throat> आपका ये आसान चैप्टर पूरा थ्योरी वाइज समाप्त होता है। अगर फिर भी आपको लगे कोई डिफिकल्टी है, कोई चीज़ आपको डिटेल में जाननी है, मुझे ज़रूर बता देना, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करने के लिए आ जाऊंगा और एक सेशन में कंडक्ट कर लूंगा, ठीक है। चलो जी, अब देखते हैं भैया पहला question, which of the following vitamins given below are water soluble, is water soluble. तो आप देखोगे वाटर सॉल्युबल में हमने मेरे ख्याल से केवल पढ़ा था विटामिन सी को, हमने केवल पढ़ा था विटामिन सी को, बाकी vitamin E, vitamin K and vitamin D, ये सारे के सारे क्या हैं, फैट सॉल्युबल हैं, ये सारे के सारे फैट सॉल्युबल हैं। देखो एक बार चेक भी कर लेते हैं, क्या पता मैं गलती कर बैठूं। <laughs> ठीक है, वैसे चांसेस तो कम है, बट ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं क्या जा रहा है। <clears throat> आप देखोगे यहाँ पे आपके पास ए डी ई के, ए डी ई के जो है वो फैट सॉल्यूबल हैं और विटामिन सी जो है वो वाटर सॉल्यूबल है। मतलब मैं सही था, ए डी ई के जो थे वो फैट सॉल्यूबल थे। क्लियर है? ए डी ई के जो थे वो फैट सॉल्यूबल हैं। तो आप क्या बोलोगे, आपके ई ए डी ई के, हाँ ये सारे फैट सॉल्यूबल हैं, ये अकेला ऐसा है जो कि आपका वाटर सॉल्यूबल है। कितना इजी क्वेश्चन है देखो, कितना इजी सोल्यूशन है बेटा। देख लो भाई आंसर क्या हो जाएगा, देखो यही है, विटामिन सी जो है, सी ऑप्शन जो है, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलो जी, इसकी बात करें, RNA is different from DNA because RNA contains, हमने देखा था आरएनए के केस में आपके पास ए यू जी और सी देखने को मिलते थे, ये आपको आरएनए में देखने को मिलता था, जबकि डीएनए में आपको मिलता था A T G and C. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, <clears throat> एक पार्ट तो ये हो गया कि आपका ये यू और टी जो है अलग-अलग है। यहाँ पे आपकी राइबोस शुगर है, यहाँ पे आपकी राइबोस शुगर है, जबकि यहाँ पे आपकी डीऑक्सी राइबोस शुगर है। यहाँ पे क्या है आपकी बेटा, डीऑक्सी राइबोस शुगर है बेटा। तो ये आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो राइबोस शुगर और यूरासिल, बिल्कुल मैं बोल सकता हूँ यही होना चाहिए। Ribose sugar and thymine, thymine ऐसा है आपका, आरएनए is different, हाँ आरएनए के बारे में पूछा है ना, तो आरएनए में यूरेसिल होता है। अगर मुझे बोलता DNA is different from RNA तो मैं बोलता उसके अंदर क्या होती है, डीऑक्सी राइबोस शुगर होती है एंड थाइमिन होता है, ठीक है। तो आरएनए में राइबोस शुगर रहती है एंड यूरासिल रहता है, ठीक है। <clears throat> चलो जी, और कोई तो नहीं, हाँ यही है। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा इस केस में, इस केस में आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। देख लो भाई, आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? I hope this part is clear. Next आ जाओ, which base is present in RNA but not in DNA. RNA में रहता है बट डीएनए में नहीं रहता है। यूरेसिल हो गया बेटा, यूरेसिल हो गया। यूरेसिल आपको मिल जाता है किसमें, आरएनए में, और डीएनए में प्रेजेंट नहीं रहता है। ये केवल आपको मिलेगा आरएनए में, और जबकि ये वाला पार्ट जो है ये आपको केवल मिलेगा किसके अंदर, डीएनए के अंदर, ठीक है। I hope this part is clear. तो बहुत इजी क्वेश्चन ही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? चलो जी, the pyrimidine base is present in DNA are. Pyrimidine मतलब जिनके अंदर, अ, केवल सिंगल, अ, रिंग होती है, ठीक है। तो इसके अंदर आप देखोगे, अ, एडेनिन ग्वानिन जो थे वो आपके, अ, प्यूरिन थे। एडेनिन ग्वानिन जो थे, मतलब एडेनिन इसको भी हटा दो, ग्वानिन इसको भी हटा दो, और यूरासिल तो होता ही नहीं है, तो बचा क्या, साइटोसिन एंड थाइमिन, ठीक है, ये बच गए। तो आंसर क्या आ जाएगा देख लो आपका, यही आएगा, बिल्कुल यही आया बेटा। देख रहे हो कितने इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे, कितने ज़्यादा इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं।
पूछा गया है कि डीएनए में कौन सा बेस प्रेजेंट नहीं है। थायमिन, एडेनिन, साइटोसिन सब होता है, क्विनोलिन नहीं होता है बेटा, क्विनोलिन नहीं होता है, ठीक है, क्विनोलिन नहीं होता, ये अलग ही कंपाउंड है आपका, ठीक है, क्विनोलिन नहीं होता है। क्लियर है? चलो जी, आंसर भी यही है, आंसर भी यही है। अब जरा देखते हैं कि भैया प्रीवियस ईयर में क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देखो, मैं थर्टी सेकंड दूँगा आपको एनालाइज करने के लिए और फिर मुझे आंसर बताना। बोल रखा है a unit form by the attachment of base to first position of sugar is known as a nucleoside. ठीक है भाई। दूसरा दे रखा है when nucleoside is linked to phosphorus acid at five dash position of sugar moiety we get nucleotide. ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, बायोलॉजी में भी पूछा गया है और इवन आपके केमिस्ट्री में भी पूछा गया है। ये आपको मुझे बताना है कि क्या होगा इसका आंसर। देखो भाई, एनालाइज करो इसको फटाफट से, एनालाइज करो और फिर मुझे बताओ। जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ। और ये सारे लेटेस्ट वाले क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं, सारे लेटेस्ट क्वेश्चन लेकर आया हूँ बेटा मैं, ठीक है। अब देखो, हमने ये ज़रूर देखा था इस केस में, अगर आप देखोगे ध्यान से, हमने ये चीज़ ज़रूर देखी थी कि अगर मैं किसी भी यूनिट की बात करूँ कि a unit form by the attachment of base to first position one dash position of sugar, इसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। देख लो भाई, आपके समक्ष ही है सब कुछ, यही हमने डिस्कस किया था, पूरा का पूरा चार्ट हमने डिस्कस किया था। देखो भाई, बेसेस जो हैं वो शुगर के साथ जब मिलते हैं तब आपका बनता है न्यूक्लियोसाइड, और ये न्यूक्लियोसाइड जो है ये जब फॉस्फेट के साथ मिलता है तब मिलता है आपका न्यूक्लियोटाइड। देख लो भाई, यही है बात, यही है बात। अरे बोलो भाई, क्या यही है बात?
क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपका कि a unit form by the attachment of base to sugar is known as nucleoside. ये बात तो बिल्कुल सही है, चलो ये बात बिल्कुल सही है, और वन डैश पोजीशन से ही आपका अटैचमेंट होता है एक्चुअली में, ये बात बिल्कुल सही है। When a nucleoside is linked to phosphorus at 5 dash position of the sugar moiety, we get a nucleotide. अब बताओ भाई, शुगर के साथ अटैचमेंट नहीं करना है भाई हमें, हमें आपका करना है <clears throat> आपका when nucleoside is linked to phosphorus acid at 5 dash position of sugar moiety, sugar moiety से रिलेटेड नहीं है, आपका फॉस्फेट ग्रुप अलग से आके ऐड होगा इस केस में। फॉस्फेट के साथ जब अटैचमेंट होता है किसका, न्यूक्लियोसाइड का, तब जाके न्यूक्लियोटाइड मिलता है। मतलब ये स्टेटमेंट गलत है, ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो मतलब क्या हो जाएगा, first is true but second is false, मतलब ऑप्शन नंबर 4 क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आंसर आपका डी हो जाएगा। देख लो भाई, देख लो भाई, अच्छा क्वेश्चन था ये, काफी ही बढ़िया क्वेश्चन था। देखो इसको, देखो इसको, देखो इसको, क्लियर है? ठीक है बेटा, अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो, मैं बता ही रहा था आपको, जो चीज़ बता ही रहा था उसका क्वेश्चन भी आ ही गया है, 2023 में ही पूछा गया है। चेलोसिस जो है आपका occurs due to the deficiency of, uh, thiamine, uh, nicotinamide, uh, pyridoxamine और राइबोफ्लेविन। तो बेसिकली ये जो आपकी डिजीज़ है चेलोसिस, बेसिकली होता क्या है आपका, अ, जो ये माउथ है इसके दोनों तरफ आपके क्रैक्स पड़ने शुरू हो जाते हैं, और बेसिकली होता क्या है कि जो सलाइवा है वो यहाँ पे आपका आके इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो आपका यहाँ पे रिएक्शन कर लेते हैं और ये स्किन को, अ, ये फ्लेकी स्किन हो जाती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कटने लगता है। वो बेसिकली जो होता है ये वाला पार्ट, ये होता है आपका due to the deficiency of vitamin B two. जो आपका विटामिन, अ, बी टू है ना, उसकी डेफिशिएंसी से होता है, उसकी डेफिशिएंसी से होता है। तो यहाँ पे विटामिन बी टू ना देकर उन्होंने अलग नाम दिया था। हमने देखा है विटामिन बी टू का दूसरा नाम क्या होता है, राइबोफ्लेविन होता है बेटा। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर फोर्थ, मतलब फिर से क्या आ जाएगा बेटा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी, इसी को हम क्या बोलते हैं, राइबोफ्लेविन बोलते हैं बेटा। इसी का दूसरा नाम क्या है, राइबोफ्लेविन है। क्लियर है?
डन। चलो जी अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which is not a D sugar. अब तो बता दोगे भाई, अब तो मुझे पूरा यकीन है तुम बता दोगे, मैंने पूरा डिटेल में तुमको बताया है डी शुगर का मतलब क्या होता है। तो इनमें से कौन सी डी शुगर नहीं है। लास्ट वाले कार्बन को देखो, उसके बाद पेनल्टीमेट कार्बन को देखो, लास्ट के बाद पेनल्टीमेट ये राइट हैंड साइड में है तो ये डी होगा, ये वाला पार्ट क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में है तो ये एल होगा, ये लास्ट से पहले वाला पेनल्टीमेट कार्बन पे ये राइट में है तो डी होगा, ये भी राइट में है तो ये डी होगा। मतलब क्या है, केवल मुझे सेकंड ऑप्शन ऐसा दिख रहा है जिसमें OH जो है वो लेफ्ट हैंड साइड में है तो ये एल शुगर होना चाहिए। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देख लो कितना इजी क्वेश्चन पूछा गया है, आप देख लो बायोमोलिक्यूल में से क्वेश्चन तो बहुत आए हैं बट इतने इजी क्वेश्चन आए हैं कि आपको पढ़ते ही आंसर अप कर सकते हो। क्लियर है? तो ये सबसे आसान चैप्टर मैं मानता हूं पूरे के पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, क्योंकि थियोरेटिकल बेसिस है और बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स के लिए ये एक्चुअली में टफ पड़ता है। जब आप बात करते हो जेई वाले स्टूडेंट के लिए, उनके लिए बहुत टफ पड़ता है, but being a biology student आपको सारी चीजें पहले से ही पता है, तो आप आसानी से इसको निकाल सकते हो, आप आसानी से इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। मतलब दस सेकंड भी नहीं लगते हैं अगर आपको आंसर पता है, आप सीधे सीधे आंसर कर दोगे इसके केस में। ठीक है, चलो भाई आगे की बात कर लेते हैं। The incorrect statement about the denaturation of protein. Denaturation हमने पढ़ा था कि it result due to the change in the temperature and pH. बिल्कुल पीएच एंड टेम्परेचर डिपेंडेंट है, तो ये बात बिल्कुल सही है, ये बात बिल्कुल सही है। It result in the loss of biological activity of protein, ये भी बात बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ठीक है, अब protein is a form from amino acid linked by peptide bond, ये तो प्रोटीन की फॉर्मेशन को बता रहा है, ये प्रोटीन की फॉर्मेशन को बता रहा है, डीनेचुरेशन को नहीं बता रहा है। डीनेचुरेशन में तो टू डिग्री थ्री डिग्री जो स्ट्रक्चर्स हैं ये अनफोल्ड हो जाती हैं, हेलिकल अपना अनकॉइल्ड हो जाता है, ग्लोबुलर अपना अनफोल्ड हो जाता है उस केस में। तो ये वाला पार्ट तो फॉर्मेशन बता रहा है, ये बिल्कुल गलत है, ये अपोजिट है बिल्कुल। ठीक है, uncoiling of the helical structure takes place, ये बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है। तो आपको केवल आंसर कौन सा दिख रहा है, थर्ड, जो कि ऑपोजिट प्रोसेस के बारे में बता रहा है, प्रोटीन की फॉर्मेशन। डीनेचुरेशन मतलब वो अपनी स्ट्रक्चर को लूज कर रहा है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर थ्री मतलब सी। देखो भाई, देखो मुझे एफर्ट भी नहीं डालना पड़ रहा है, इतने ईजी क्वेश्चन आपके आ रखे हैं और ये बाईस में आया है देखो। और आप हर साल देखोगे ना, दो क्वेश्चन आपको एटलीस्ट देखने को मिल जाएंगे, दो क्वेश्चन एटलीस्ट आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर है? चलो जी अगले क्वेश्चन की बात कर लें हम लोग। RBC deficiency is a deficiency, deficiency disease of, बोलो भाई ये तो हमने किया भी था। आरबीसी की डेफिशिएंसी के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बेटा। आरबीसी की डेफिशिएंसी के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? देखो हमने विटामिन्स में पढ़ा भी था, बी ट्वेल्व में ही मैंने आपको शायद बताया था, ये, ये सारा पार्ट मैंने आपको बी ट्वेल्व में ही बताया था, if I am not wrong.
हाँ देखो आरबीसी फॉर्मेशन में जितना भी काम है ना, वो मेन जो होता है आपका बी का होता है, और बी के अंदर भी बी ट्वेल्व जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसमें। बी ट्वेल्व जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका। तो आप देखोगे क्या हो जाएगा, आरबीसी की deficiency is a deficiency, deficiency disease of, uh, vitamin B twelve. क्या हो जाएगा बेटा आपका, विटामिन बी ट्वेल्व हो जाएगा। बी ट्वेल्व मतलब बेटा ये आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, मेरे ख्याल से आप सभी ने आंसर सही कर दिया होगा, आपको पता ही होगा, ये तो आपने बायोलॉजी में पढ़ रखा होगा। ठीक है, चलो सुक्रोज ऑन हाइड्रोलिसिस गिव्स, ये तो रिएक्शन हमने की हुई है भाई, ये हमने की हुई है कि सुक्रोज को जब हम हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या बनता है। बोलो भाई, दस सेकंड दे रहा हूं केवल, दस सेकंड, जल्दी बताओ मुझे क्या बनेगा। दस सेकंड दे रहा हूं मैं केवल, आप मुझे बताओ क्या बनेगा। आपको पता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज तो बनता ही बनता है, आपको पता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज तो बनता ही बनता है। जल्दी बोलो भाई। बोलो भाई, अरे देख कर ही बता दोगे तो बहुत आसान है, मैंने कितनी बार किया है ये कि इसके अंदर एक तो आपको अल्फा डी ग्लूकोज मिलेगा और बीटा डी फ्रक्टोज मिलेगा बेटा। ये जो ग्लूकोज ग्लूकोज वाला पार्ट है ये आपका, हमने पढ़-, हमने तीन पढ़े थे ना, एक माल्टोज पढ़ा था, एक सुक्रोज पढ़ा था, एक लैक्टोज पढ़ा था, एक में ग्लूकोज गैलेक्टोज आता था, एक में ग्लूकोज ग्लूकोज आता था, एक में ग्लूकोज फ्रक्टोज आता था। ग्लूकोज फ्रक्टोज वाला पार्ट कौन सा है, सुक्रोज ही तो है बेटा। क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर टू आ जाएगा सीधे सीधे, टू मतलब आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। देख लो भाई, इजी क्वेश्चन है भाई, ये बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इन सब केसेस में। आप देख लो कितने इजी क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। चलो भाई नेक्स्ट बात है, which of the following metal ions activates many enzymes participating in the oxidation of glucose to produce ATP and with Na it is responsible for the transmission of nerve signal. देखो नर्व सिग्नल जो होते हैं ना, उसके लिए बॉडी के अंदर एक सोडियम पोटेशियम पंप होता है, आपको अगर याद हो बायोलॉजी में आपने जरूर पढ़ा होगा, ये एक बात हमारे यहाँ पे नहीं है, केमिस्ट्री में नहीं है, बट आपको बायोलॉजी में पता होगा। सोडियम पोटेशियम पंप है आपका, जो आपके नर्व सिग्नल्स को पहुंचाने के बहुत काम आता है। अगर बॉडी में डेफिशिएंसी हो जाती है तो ये नर्व सिग्नल जो होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, स्लो पड़ जाते हैं। तो याद रख लेना, इसके लिए जो आपका Na के साथ जो काम करता है वो हमेशा पोटेशियम ही काम करता है, पोटेशियम ही काम करता है। और ये क्या करता है, ये आपके बहुत सारे एंजाइम्स को एक्टिवेट करता है, participating in the oxidation of glucose to produce ATP, उसमें भी हेल्प करता है। तो वो कौन होता है बेटा, वो केवल और केवल पोटेशियम होता है। ठीक है, आई बात समझ में? तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। देखो दो हिंट दे रखी थी, आप कोई भी पकड़ लो, उससे आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो भाई <clears throat> next देख लेते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following is a basic amino acid अब ये बताओ भाई, ये बताओ मुझे बेसिक अमीनो एसिड कौन सा होगा? जल्दी बताओ भाई, जल्दी जल्दी बता दो। कौन सा होगा basic amino acid basic amino acid basic amino acid जल्दी बोलो जल्दी बोलो <clears throat> जल्दी बोलो। आंसर क्या आया? लाइसिन ही आया ना? लाइसिन ही आया ना? बिल्कुल सही बात है। इसके अंदर आप देखोगे क्या हो जाता है? सी ओ ओ एच ग्रुप रहता है। मैंने आपको क्या बताया था? बेसिक के लिए क्या होता है कि दो अमीनो ग्रुप होंगे और एक सी ओ एच ग्रुप होगा। तो हो जाएगा सी एच इधर आ जाएगा एन एच टू ये तो रहता ही है। और यहाँ पे आपका एक, दो, तीन, चार, और ये रहता है एन एच टू बेटा, ये रहता है एन एच टू। ये होती है स्ट्रक्चर किसकी? लाइसिन की। ये होती है स्ट्रक्चर बेटा लाइसिन की, ठीक है। तो इसके अंदर आप देखोगे आपको एक एन एच टू ग्रुप इधर दिख रहा है, एक एन एच टू ग्रुप इधर दिख रहा है, जबकि सी ओ एच केवल एक ही ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है। ऐसे सभी जो आपके अमीनो एसिड है बेटा वो बेसिक कैटेगरी में आते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा आपका? लाइसिन हो जाएगा, which is option number three बेटा, which is option number three. Clear है? क्लियर है? चलो जी, अब केवल मैं आपको एक ही चीज देने वाला हूं कि भैया मॉड्यूल के अंदर जाना, मॉड्यूल के अंदर आप बायोमोलिक्यूल्स को देखना और वहां पे एक्सरसाइज वन के क्वेश्चन कर लेना पहले तो, और इसके बाद आप प्रोसीड करना आगे वाली एक्सरसाइज के लिए, फिर आप प्रोसीड करना आगे वाली एक्सरसाइज के लिए। और जब ये सारा पार्ट आपका कंप्लीट हो जाए, एक बार एनसीईआरटी की रीडिंग कर लेना और उसके बाद आप क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी सॉल्व करके देख लो। वैसे मैंने 2020-19 तक के तो करा दिए हैं आपको, जो एनटीए देता आ रहा है और काफ़ी ईजी है। अगर आपको फिर भी लगता है कि प्रैक्टिस करनी है तो आप इससे पुराने वाले क्वेश्चन भी जो है प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। वो मोर देन इनफ है इन सारी चीज़ों को समझने के लिए, ठीक है। क्या ये बात क्लियर रही? बोलो भाई, अगर किसी को कोई भी डिफिकल्टी है तो मुझे बता देना। तो आज के सेशन को फिर हम क्या करते हैं, यहीं पर समाप्त करते हैं बेटा। और आशा करता हूं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का आपका सफ़र जो है वो बहुत अच्छा अमेजिंग रहा होगा, ठीक है। अगर फिर भी आपको लगता है किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, मैं एक एक्स्ट्रा सेशन और बीच में ले आऊँगा आप लोगों के लिए, केवल एक्स्ट्रा सेशन उसको मान के चलो रिवीजन के लिए, जिसमें हम कन्वर्जन सीख लेंगे, ठीक है। क्योंकि मुझे लग रहा है कि एक बार आपको कन्वर्जन की प्रैक्टिस अपनी तरफ से करवा देता हूँ। थोड़ा सा लंबा रहेगा वो सेशन, मैं कोशिश करूंगा विद इन अ डे और टू आपको वो प्रोवाइड कर दूं, ताकि वो आपका सफ़र जो है वो कन्वर्जन वाला वो भी सुखद रहे, आपको कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो। इसके बाद आपका जो पोर्शन स्टार्ट होने वाला है वो केवल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बचा हुआ है, वो थोड़ा सा रहता है, और उसके बाद फिर हम लोग आगे की बात करेंगे, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ कि जल्द से जल्द आपके पास वो कन्वर्जन वाला सेशन पहुँचवा दूँ, ताकि आपको प्रैक्टिस के लिए कम से कम नहीं तो पचास साठ क्वेश्चन ऐसे मिल जाएँ जिनसे क्वेश्चन पेपर में आने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मान के ही करेंगे कि कहाँ का कन्वर्जन आ रखे हैं। मैं एक ही रिक्वेस्ट करूँगा भैया सबसे, देखो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक्चुअली में थोड़ी लेंदी है और मेन प्रॉब्लम क्या रहती है कि हम इलेवेंथ में कुछ कॉन्सेप्ट स्किप कर देते हैं। तो आप ऐसा मत सोचना कि वो स्किप हो गए तो आपसे कुछ होगा नहीं, क्वेश्चन बहुत ईजी रहने वाले हैं। आप अगर मेरे सेशंस को अच्छे तरीके से फॉलो करते हुए आ रहे हो, आपको लगेगा कि कई बार ऐसा हुआ है कि थ्योरी बहुत ज़्यादा हुई है, क्वेश्चन कम हुए हैं, बट धीरे धीरे करके वो सारी चीज़ें कंपनसेट भी हुई हैं, ठीक है। आ, ये मत समझना कि आज मेरी लास्ट क्लास है तो इसके बाद सपोर्ट नहीं मिलेगा। तुम जब भी बोलोगे ना कि सर हमें क्लास की ज़रूरत है या हमसे एक बार डिस्कस कर लीजिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर या हमें ये डिफिकल्टी आ रही है, तुम जब बोलोगे ना मैं तब क्लास ले लूँगा, मुझे कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। क्योंकि मैं I am always there for you, जब तक तुम्हारा एग्जाम नहीं हो जाता है I am always there for you, ठीक है। तो आराम से पढ़ाई करो, अच्छे से रिवीजन करो और कोई भी डिफिकल्टी हो तो I am the only person, मुझे बता देना, मैं जब जब बोलोगे मैं तब आ जाऊँगा। बस आपके पास मुझे एक चीज़ करवानी है कि एक सेशन कन्वर्जन वाला, मुझे कन्वर्जन वाला डर आपके दिमाग से निकलवाना है, उसको ज़रूर करेंगे हम लोग, डिस्कस करेंगे। मैं आपसे एक एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि भैया पहला जो हमने चैप्टर किया था हेलो एल्केन हेलो एरीन, और दूसरा चैप्टर जो किया था जो अल्कोहल वाला था, इन चैप्टर्स को आप अच्छे तरीके से पढ़ लेना क्योंकि इनकी काफ़ी सारी रिएक्शंस जो हैं वो आपको आइडिया देंगी आने वाले चैप्टर्स के केस में, ठीक है। चैप्टर लेंदी नहीं है, थोड़ा सा रिएक्शन ज़्यादा हो जाती हैं कभी कभी, और मुद्दा ये है कि रिएजेंट्स बहुत सारे हैं एक्चुअली में, इसलिए ऑर्गेनिक थोड़ी सी बड़ी बल्कि दिखती है। अब फैसिनेट करने के लिए मैं ईजी ईजी क्वेश्चन करा दूं बट उससे कोई फ़ायदा नहीं है। हम ऐसे क्वेश्चन करना ज़्यादा बेटर समझेंगे जो आपके एग्जाम रेलेवेंट हो, जो पूछे जाते हैं एग्जाम में। और मैंने हर बार वही कोशिश की है कि आपको एग्जाम के रेलेवेंट क्वेश्चंस मैं करा सकूं, ठीक है। बट फिर भी हमारा ऑर्गेनिक का सफ़र बहुत अच्छा रहा है बच्चों। अगर आपको कोई भी परेशानी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे ज़रूर बता देना, ठीक है। जब जब पुकारोगे तब मैं आ जाऊंगा। बट एक सेशन मेरी तरफ से अभी आप लोग लोगों के लिए रहेगा जो है कन्वर्जन वाला, ठीक है। मैं उसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन सारे लेकर आऊँगा और आपको हर एक रिएक्शन बेसिक से बताऊंगा पूरा कि भैया देखो कन्वर्जन होते हैं तो ऐसे होते हैं। बाकी मैं बस यही कहना चाहता हूँ आपसे, पढ़ाई करो अच्छे से, रिवीजन रेगुलर बेसिस पे करो, क्वेश्चन जितने प्रैक्टिस कर सकते हो उतने प्रैक्टिस करो। मैं कोशिश करूँगा कि आपके जो डीपीपी हैं उनके सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड कर दूँ। Uh, कुछ सॉल्यूशन आ रखे होंगे मेरे ख्याल से, बट मैं अपने थ्रू भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें मैं हर रिएक्शन का बेसिक आपको बता दूंगा ताकि वो देख के आपका काम हो जाएगा। तो मैं एक बार ये कहूँगा कि जिस चैप्टर की आप प्रैक्टिस कर रहे हो उसकी डीपीपी जरूर सॉल्व करो और उसका सॉल्यूशन देख लो ताकि आपको वो दिमाग में सही बैठ जाए, ठीक है। चलो फिर इसी के साथ आज इस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सफ़र आपका और हमारा यहीं पे समाप्त होता है बच्चों। आशा करेंगे कि ज़रूर मिलें आगे, जब आपका अच्छा रिजल्ट आए तब आप ज़रूर याद करो, मैं डेफिनेटली आपके पास रहूँगा और तब डिस्कस करेंगे कि भाई आगे की क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, आगे क्या क्या हो सकता है। और जब तक हम स्ट्रेटजीज़ वगैरह जो होती हैं, किस तरीके से रिवीजन करना है, उसको भी हम लोग साथ के साथ समझते हुए चलेंगे, ठीक है। चलो आज का सेशन फिर यहीं समाप्त करते हैं और मिलेंगे अगली बार इसी एनर्जी इसी जोश के साथ और और भी समस्याओं के साथ जिनका समाधान करेंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। Until then bye everyone, take care. ऐसे ही पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, रिवाइज करते रहो। Take care of yourself, take care of your parents और खूब खुश रहो बच्चों, ठीक है। मिलेंगे, अ, अगले टाइम जब भी कभी मुलाकात होगी, बट मैं कोशिश करूंगा वो मुलाकात जल्द ही हो, ठीक है। Bye bye everyone.